हेलो फ्रेंज कैसे हो उमीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे आज हम स्टार्ट करते हैं ट्वेल्थ क्लास का फिजिक्स का एक्जाम प्रीविएस येर का ये 2019 का तो देख लेते हैं मेरे पास चारों सेट अविलेबल हैं मैं आपको दिखा देती हूं हर सेट हर सेट का एक एक पन्ना में आपको दिखाऊंगी तो आप देख लो अपने कोशन्स रैडी कर लो और अपनी प्रीपेशन्स अभी से स्टार्ट कर दो ट्वेल्थ क्लास के लिए है ये तो यह है हमारे फिजिक्स का फर्स्ट पेज जिस प बन्रा पेज है और 21 कोशन्स है सेकिंड पेज इस पे भी टिप्स है धर्ड पेज इस पे भी टिप्स है हमारी फॉर्थ पेज यह हमारे वनवन मार्क्स के कोशन्स है फिफ्थ पेज यह हमारे वनवन मार्क्स की कोशन्स है ऑके जो कि म सी क्यू और सोल्ट है शिक्स पेज पे भी हमारे वनवन मार्क्स के हैं इ death गया कि सेवन्ट पेज है हमारा इस पे भी वन मार्क्स है 8 पेज पे भी मारे 11 marks के questions है 9 पे भी हमारे 22 marks के question है ठीक है अभी very short जो MCQ थे वो खतम हो गया है 9 पेज से very short जो हमारे start हो गया है इसमें क्या है इसमें 22 marks के question है जिसमें हम 50 से 80 word का जो है answer लिखते है तो second question से लेके 11 question तक हमारे 22 marks के questions है तो यह हो गए हमारे 6 तक 22 marks के question number 7 भी हमारे 22 marks का है 11 तक 22 marks के question है 10 पेज पे 11 पेज पे जो हमारे 11 questions वो भी 2 marks का है यहाँ पे जो हमारे short answer question खतम हो जाते है और next आते है हमारे short answer type question ठीक है जिनका हम 3 number के होते हैं और answer हम 100 से लेके 120 सब्द में देते हैं words में देते हैं तो question number 12 से लेके आगे जितने हैं हमारे वो 3-3 marks के हैं next page पे भी हमारे 3 marks की questions है 18 तक 19 हमारा long answer type question है 5-5 marks के जिसमें हम पूरा lengthy question जो है answer attempt करते हैं 90, 20 और 21, 3 questions है हमारे जो की 5 marks के है 5 marks में हमें choice मिलती है एक question में 2 question दिये होते हैं जिनमें से एक choice करके हमें लिखना होता है जो उनसा हमें अच्छे से आता है तो यहां पे हमारा जो है A set जो है complete हो जाता है ओके अब आता है हमारा B set 12th class का physics का exam है ठीक है previous year का exam है तयारी के लिए मैं डाल रही हूँ देख लो अपने questions paper को और अभी से तयारी start कर दो यह हमारा B set का first page second page इस वे बेद सिर्फ tips लिखी है third page अब fourth page पे है one one marks fifth पे भी one one marks के question है objective type question 6th पे भी हमारे one one marks के है 7th page पे भी हमारे one marks के है 8 पे भी हमारे one marks से है 11 question तक हमारे जो one one marks के आते हैं जिसमें हमें one word में answer देना होता है या फिर किसी definition का answer 10 से 15 word में देना होता है तो question जो first है हमारा वो one one marks के हो गए second question से आते हैं हमारे very short जिसमें हम 50 से 80 वर्जों है सब दो में answer देते है तो ये आ गए हमारे second question से लेके 11 question तक दो दो marks के जिने हम very short answer बोलते है next page पे भी two two marks के very short question 11 question तक question number 12 से आते है short answer type question short answer type में हम 3-3 marks के जो question से वो add करते है तो ये हम है 3-3 marks के जिसमें हम 100 से 120 तक के सब्द का जो answer लिखते है question number 12 से लेके और 18 तक हमारे 3-3 marks के questions है ये 12th class के physics का exam है previous year का ये next page next page नेक्स्ट पेज नेक्स्ट पेज़ पेज पेहाता है हमारा belong answer type question जो लोंग ऑन्शर टाइप में हमें पाच पाच के marks के जो है questions आते हैं जिसमें पूरा length जो answer लिखते हैं पूरा description में यह हमारे तीन कोशन होते हैं 19, 20 और 21 इन में हमें चोईस मिलती है दो कोशन दियो होते हैं कोशन में जिनमें से हमें एक करना होता है तो देख लो और यहाँ पर जो हमारा सेट भी कम्प्लीट हो जाता है 21 कोशन पर यह हो गया हमारा सेट भी तो 21 का यह सेकिंड है जिसमें होता ने 21 कोशन में 2 कोशन दे होते हैं जो हम वन चोईस के साथ लिखते हैं यहाँ पर जो 15 पे पर हमारा सेट भी जो है अच्छे से कम्प्लीट हो जाता है यह 12 क्लास का फिजिक्स का एक्जाम है प्रिवियस एयर का यहाँ पर हमारा सेट भी हो गया कम्प्लीट अब आता है हमारा सेट सी फिजिक्स का एक्जाम है 12 क्लास का प्रिवियस एयर का तियारी कर लो, डाउन्लोड कर लो अपना, यह first second page, third page, fourth page, fifth page, fifth page पे हैं हमारे one one marks के question, जो first question होता है वो हमारा one marks का होता है 7th page पे भी हमारे 1-1 marks की question है और 8th पे भी हमारे 1-1 marks की question है यह set C चल रहा है physics का 12th class 9th page पे भी half पे हमारे 1-1 marks के है फिर आते हैं हमारे very short answer type question जो की question number second से start होते है यह 2-2 marks के है जी में हमें 50 से लेके 80 तक के जो सब्दों में answer देना होता है question number 4, 5, 6, 7, 8, 9 यह सब इतू-टू marks के है 11 तक physics का है यह exam 12th class का set C तो 11 तक आते हैं हमारे 2-2 marks के questions 12 पे आता है हमारा short answer type question जो की 33 marks पे included हो जाते है जिनका answer हम 100 से लेके 120 तक के सब्दों में देते है यह 18 तक होते हैं हमारे 3-3 marks के question number 13, 14, 15, 16, 17, 18, 18 तक हमारे 33 marks के questions होते हैं question number 19 में आता है हमारे long answer type question जो की हम पूरी theory लिखते हैं पूरा descriptions देते हैं questions के answer का यह 55 marks में आते हैं इसमें हमें एक question में two questions दिये होते हैं जिन में से हमें one choice करके लिखना होता है यह हमारा set C physics के exam 12th class physics का यहां पर जो set C complete होता है तो अपना download कर लो और अपनी तयारी अभी से start कर दो अब आते हैं हमारा 12th class के physics का exam set D ठीक है 12th class के physics का exam में डाल रही हो site पे set D previous year का है तो अपना download कर लो और अभी से तयारी start कर दो first page, second page, third page, fourth page, fifth page fourth page तक जो है tips है only fifth page से question number one start होता है जो कि objective type questions है जिन में one one marks के question आते है या तो one word में answer देना होता है फिर one की definition देने होती है जिसकी definition का हम 10 से 15 तक के सब्दों में answer देते है sixth page पे भी one one marks seven page पे भी one one marks के questions है हमारे ये exam English और Hindi दोनों medium में है तो आप Hindi वाले भी download कर सकते हो और English वाले भी next page पे भी one one marks के questions है second marks में आते है हमारे very short answer type question जिसमें हमें two two marks के questions होते है ये 11 तक होते हैं इनमें हमें 50 से लेके 80 तक के सब्दों में answer देना होता है ये 11 कोशन तक है जो कि हमारे टूटे है 11 कोशन के बाद आता हमारे 12 कोशन जो कि हमारे 33 marks के start हो जाते है short answer type question 18 तक जो हमारे 33 marks के जो चलते है questions 18, question number 18 तक अब आते हैं question number 19 पे हमारे long answer type question जिसमें हम पूरे questions का अच्छे से description देते हैं answer में इसमें एक question में two questions होते हैं जो हम one choice करके लिखते हैं तो यहां पे हमारा जो है Saturday complete हो जाता है physics के 12 का मैंने यह चारो सेट जो है आपके इस वीडियो में डाल दिये हैं आप अब भी download केजिए और अपनी preparation स्टार्ट कर दीजिए उमीद करते हूं कि आपको इस exam से चारो सेट से कुछ help मिली होगी धन्यवाद